हेलो एवरीवन, welcome है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपको घुटनों के दर्द के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए एक ऐसा अचूक घरेलू उपाय लेकर के आई हूँ, जिसको लेने से आपकी कमर का दर्द चाहे कितना भी तेज हो, कमर में कितना भी आपको भयंकर दर्द हो या फिर आपको घुटनों का दर्द हो, दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये बहुत ही अच्छा आजमाया हुआ घरेलू उपाय है, एक बार आप करके देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा इससे फ़र्क नज़र आएगा। इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम अपना ध्यान रखना भूल जाते हैं और हमारे जो घुटनों में, कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है। ये सब कैल्शियम की कमी से होता है और वो हम कैल्शियम लेना बिल्कुल अपना ध्यान नहीं रखते हैं। तो ये कैल्शियम आपको किन किन चीज़ों से मिलेगा, क्या आपको खाना चाहिए, ये सारी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आपको लेना क्या है, आपको लेने हैं काजू, क्योंकि काजू में भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है जो हमें और चीज़ों से नहीं मिल पाता है, क्योंकि 40 प्लस होने के बाद हमारे शरीर में कैल्शियम बनना बंद हो जाता है, जिसका हमें बिल्कुल भी ध्यान नहीं है और हमारे घुटनों और जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है। दर्द होते ही हम तुरंत डॉक्टरों की तरफ भागते हैं और वो हमें दवाई देते हैं, तो उनसे हम और भी बीमारियां ले आते हैं, क्योंकि अंग्रेजी दवाई खाने से हमारे शरीर के अंदर और ज़्यादा बीमारियां होनी शुरू हो जाती हैं। तो आप घर पर ही इन चीज़ों को अगर खाएंगे तो आपके शरीर में जो आपके दर्द रहता है वो तो बिल्कुल ठीक हो ही जाएगा, उसके साथ साथ आपकी और भी बीमारियां दूर हो जाएंगी और आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। तो आपको इन्हें बना करके कैसे खाना है ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाली हूँ। तो आपको एक कढ़ाई में एक चम्मच शुद्ध देसी घी डाल करके सबसे पहले तो आपको काजू को भून लेना है। काजू में प्रचुर मात्रा में कैल्शियम होता है, बहुत सारे विटामिन्स होते हैं जो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। तो आपको इन्हें घी में अच्छे से भून लेना है। घी आपको घर का बना हुआ ही लेना है, क्योंकि अगर हमारे जैसे घुटनों में ग्रीस ख़त्म हो जाता है और इनमें बिल्कुल कट-कट की आवाज़ आने लगती है जब हम सीढ़ियों पर चढ़ते हैं, तो अगर हम शुद्ध देसी घी अपने खाने में ऐड करते हैं तो हमारे घुटनों का ग्रीस भी की भी पूर्ति होती है और कट-कट की आवाज़ आनी भी बंद हो जाती है। तो इन्हें हमें हल्का सा रोस्ट कर लिया है हमने इस थोड़े से घी में, और इसी थोड़ा सा घी बचा हुआ है इसी में डाल करके हम इसमें मखाने भूनेंगे। तो फ्रेंड्स, मखाने भी आप सब जानते होंगे, मखानों में बहुत ही मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। तो ये दोनों चीज़ें हमारे शरीर के लिए बेहद फ़ायदेमंद होती हैं। तो जो ये मखाने होते हैं ये हमारे शरीर में बहुत सारे विटामिन्स की पूर्ति करते हैं। इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, जिससे हमारे पेट से संबंधित जो हमारी बीमारियां होती हैं वे भी दूर हो जाती हैं।
तो आप ये मखाने और काजू अपने खाने में अगर आप ऐड करते हैं तो फ्रेंड्स आप घुटनों के दर्द से, जोड़ों के दर्द से बहुत ही ज़्यादा राहत पा सकते हैं। इनसे आपका घुटनों का दर्द, कमर का दर्द सौ परसेंट ठीक हो जाएगा। अगर आप इन्हें कुछ दिन लेकर के देखेंगे, देखिएगा पंद्रह बीस दिन में ही आपको बिल्कुल आपके घुटनों का दर्द और जोड़ों का दर्द पूर्ण तरीके से बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। दोनों चीज़ों को अच्छे से आपको भून लेना है। तो इसी में मैंने काजू को भी डाल दिया है। इसमें हल्का सा आप नमक डाल लीजिएगा या फिर काली मिर्च का पाउडर इसमें डाल सकते हैं, जिससे इनका टेस्ट और भी अच्छा बढ़ जाएगा। तो आपको सुबह शाम एक कटोरी मखाने आपको ज़रूर लेने हैं। आधी कटोरी मखाने सुबह लीजिएगा, आधी कटोरी मखाने शाम को लीजिएगा। और इसमें आपको पाँच छः काजू डालनी है, पाँच या छः काजू सुबह लीजिएगा, पाँच छः काजू शाम को लीजिएगा। और आप पंद्रह बीस दिन लेकर देखिए आपके घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द ऐसे गायब हो जाएगा जैसे कभी हुआ ही नहीं था। ये आजमाया हुआ घरेलू उपाय है, तो आप दवाइयों से बच सकते हैं। अगर आप इन घरेलू नुस्खों को अपनाते हैं तो आप घर पर ही अपना इलाज कर सकते हैं। और दव, अंग्रेजी दवाई खाने से आपके और भी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं, जिनकी वजह से आप एक बीमारी तो ठीक नहीं कर पाते और सारी बहुत सारी बीमारियों को अपने शरीर के अंदर ले आते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मेरी ये घरेलू नुस्खे की वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि इस वीडियो का और भी लाभ उठा सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो रोज़ लेकर के आती हूँ। तो अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में अगली नई होम रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सबको मेरी नमस्ते। Thanks for watching.